अंबाला सेंट्रल जेल हमेशा से ही सुर्खियों में रहती है, चाहे वो जेल में मोबाइल मिलने का मामला हो या फिर कैदियों में झगड़े का। हाल ही में जेल में महिला को गोली लगने का मामला भी सामने आया था। इस बीच अब एक बार फिर अंबाला सेंट्रल जेल में मोबाइल मिलने का मामला सामने आया है। अंबाला एसपी जशनदीप सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि पिछले दिनों जेल में कुछ मोबाइल बरामद किए गए हैं। ऐसी घटनाओं की जांच के लिए एक खास इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन पहले से ही किया गया है, जो जेल के अंदर मिलने वाले मोबाइल के मामलों की तफ्तीश करती है। इस केस की जांच भी वही इन्वेस्टिगेटिव टीम करेगी। उन्होंने बताया कि पिछले दिनों भी ऐसे गैंग का खुलासा किया गया था जो जेल के अंदर मोबाइल फेंकने और पहुंचाने का काम करता था। मोबाइल मिलने के इस मामले की भी गहनता से जांच कर पता लगाया जाएगा कि कौन इन मोबाइल को इस्तेमाल कर रहा था और किसके नाम पर इनकी बिलिंग हुई है।
अजी पिछले दिनों कुछ मोबाइल्स सेंट्रल जेल के अंदर बरामद हुए हैं और हमने एक ख़ास इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन कर रखा है जितने भी जेल के अंदर जो मोबाइल्स बरामद होते हैं उनकी तफ्तीश करने के लिए। तो ये केसेस भी उसी इन्वेस्टिगेशन टीम जो होगी हमारी वही इसकी जांच करेगी। और पिछले दिनों में हमने ऐसे एक गैंग का भी खुलासा किया था जो स्पेसिफिकली ऐसे ही मोबाइल्स अंदर फेंकने का या पहुंचाने का किसी ना किसी तरीके से वो काम करते थे। और इस जो पर्टिकुलर जो मोबाइल्स हैं इसके अंदर भी हम पूरी गहनता से इसकी जांच करेंगे, ये इसको कौन यूज़ कर रहा था, ये किसके नाम पे इनकी बिलिंग हुई थी और कौन कौन इसके CDR के हिसाब से इसको यूज़ करता रहा है और जिनके भी संपर्क में होगा उनको भी हम इस जांच के अंदर शामिल करेंगे।
बता दें कि अंबाला सेंट्रल जेल में अक्सर मोबाइल मिलने के मामले सामने आते रहते हैं। पुलिस हर बार इन मामलों की जांच भी करती है, लेकिन इस तरह की घटनाओं पर लगाम लगाने में जेल प्रशासन और पुलिस अब तक नाकारा ही साबित हुए हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए अंबाला से कृष्ण बाली की रिपोर्ट।